चीताज आगे बढ़ रहे हैं कि तभी एक पुराना दुश्मन नजर आता है जैकल एक सुरक्षत दूरी पर इनके पीछे-पीछे चलता रहता है इसे भी उम्मीद है कि चीते शिकार करेंगे अखिलीज हमेशा इस जैकल को दूर रखता था लेकिन ओडिन और शिवा का ध्यान किसी शिकार को ढूणने पर है तो वो इसकी और ध्यान नहीं देते इन ब्रदर्स को आखिरकार एक फीमेल वाट हॉग नजर आती है जिसके साथ बच्चे भी हैं ये चोटे-चोटे बच्चे इनका आसान शिकार बन सकते है लेकिन अखिलीस के ना होने से ये ठीक से हमला नहीं कर पाते ये बच्चे भाग जाते हैं और फीमेल वाट हॉग चीतास को भगा देती है दोनों प्रदस को भूखा ही रहना पड़ता है आज भी इने खाना नहीं मिला इसलिए जैकल भी भूखा ही रह जाता है अगले दिन ओडिन और शिवा फिर से कोशिश कर रहे हैं इनके निशाने पर है फीमेल वाट हॉग और उसके बच्चे चीतास की स्पॉटेड स्किन उन्हें छिपाए रखती है और आज वो इंतजार करते है मा अपना पेट भरने में लगी है और उसके बच्चे इधर उधर घूमने लगते है पो दिन तो इक बच्चे को पकर लेता है लेकिन शिवा को काम्यावी नहीं मिलती वो इधर उधर भाग रहे इन बच्चों में से किसी को पकरने की कोशिश करता है लेकिन झाले करते है ओडिन को छे दिन बाद कुछ खाने को मिला है शिवा ने भी कुछ नहीं खाया लेकिन ओडिन फिर भी शिकार को उसके साथ शेयर नहीं करता शिवा नाराजगी नहीं दिखाता ओडिन ने साबित कर दिया है कि कौन बड़ा है और शिवा ने भी इसे मान लिया है अपना पहला शिकार कर लेने के बाद अब ओडिन इस चीता ब्रदर हुड में शिकार करने के मामले में आखिलिस की जगे लेगा फीमेल वाट हॉग इस हमले से बुरी तरह घबरा गई है लेकिन वो अफसोस नहीं मना सकती इससे पहले कि उसके बच्चों में से कोई और मारा जाए उसे उन्हें यहां से दूर ले जाना होगा यहीं से कुछ दूरी पर घाय लेपर्ड कुछ ज्यादा ही एक्टिव नजर आ रहा है उसे एक फीमेल की सेंट मिली है जिसे एक मेल साथी की तलाश है फीमेल किसी मेल को पाने के लिए काफी बेचैन है अपने घायल पंजे की बज़े से ये शिकारी एक स्कैवेंजर बन गया है लेकिन फीमेल की नजर में यह अभी एक मेल ही है और इसकी एहमियत बराबर बनी हुई है इनका मिलना कई दिन तक चलता रहता है कई बिग कैट्स में फीमेल की ओवरीज तभी एक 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 रिलीज करती है जब वो मेटिंग कर लेती है लेकिन चार दिन तक लगातार चलने वाली मेटिंग के बाद घायल लेपर्ड के पंजे में शायद दर्थ होने लगा है वो तभी मेट करता है जब फीमेल उसके पास आती है और फिर वो अपने अपने रास्ते चले जाते है घायल लेपर्ड बुरी तरद ठका हुआ और भूखा है और खाना ढून पाने की हालत में नहीं है तरह पाना एक अखेले चीते की बस की बात नहीं होती